नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया और एक वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineeth Sagar। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों saving the rhinos bio rescue के बारे में। देखिए, बायो रेस्क्यू वर्ड का मतलब क्या होता है? मान लो कोई एक एनिमल स्पीशीज एक्सटिंक्ट होने वाला है, मेरा कहने का मतलब है इस दुनिया से पूरा खत्म होने वाला है, तब इसको कैसे रेस्क्यू किया जा सकता है और एक जनरेशन कैसे प्रोड्यूस किया जा सकता है, वो है बायो रेस्क्यू। इस वीडियो में बायो रेस्क्यू के टेक्नोलॉजीज के बारे में हम डिस्कस करेंगे और स्पेसिफिकली इन दो राइनोस के बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों, ये दो फीमेल Rhinoceros है, माँ बेटी है, इनका नाम है नजीन एंड फाटो। केनिया का एक नेशनल पार्क में अभी है ये दोनों राइनोस। अब देखिए, इससे और एक ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करने का कोशिश कर रहे हैं साइंटिस्ट। आप सोच रहे होंगे दोनों फीमेल है तो कैसे एक ऑफस्प्रिंग पैदा होगा, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। देखिए, सबसे पहले एक इंट्रोडक्शन दूंगा, Northern White Rhinoceros के बारे में बताऊंगा मैं आपको, और ये जो नया ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होने वाला है इसके बारे में डिस्कस करेंगे, एंड क्रायो प्रिजर्वेशन क्या है, and liquid nitrogen cryopreservation के लिए कैसे यूज होता है, एंड लिक्विड नाइट्रोजन का क्या-क्या यूजेस है, वो सब हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे। देखिए दोस्तों, आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन दबा के। शुरुआत करते हैं दोस्तों, सबसे पहले इंट्रोडक्शन। देखिए, हमें पता है हमारी दुनिया में कई सारे एनिमल स्पीशीज ऐसा है जो ऑलरेडी एक्सटिंक्ट हो चुका है, कभी वापस नहीं आ सकता। अब ऐसा कई सारे एनिमल्स ऑलरेडी है जो नियर टू एक्सटिंक्शन है। इसके सबसे बड़ा कारण ह्यूमन बीइंग्स ही है, इनका हंटिंग है। देखिए, कुछ लोग ऐसा है एनिमल्स को मारते हैं, इनके बोन्स के लिए, इनकी स्किन्स के लिए, इनके तरह तरह की ऑर्गन्स बाहर बेचते हैं, मार्केट में बहुत पैसे मिलते हैं। तो हम जो कंजर्वेशन स्ट्रैटेजीज अडॉप्ट कर रहे हैं, मतलब जितने भी बचा है उनको कंजर्व करने के लिए वैसे ह्यूमंस काफ़ी सारे मेजर्स अडॉप्ट कर रहे हैं। जैसे हम हैबिटेट प्रोटेक्शन करते हैं, national parks, wild life sanctuaries, forest reserve, ये सब हम करते हैं, एंड ब्रीडिंग प्रोसेस भी करते हैं, री इंट्रोडक्शन प्रोग्राम्स भी करते हैं, पर वो सब सफिशिएंट नहीं है ये जो एक्सटिंक्शन प्रोसेस को स्लो डाउन करने के लिए। देखिए, currently 22% of mammals are at risk of extinction. देखिए, दुनिया में मैमल्स का 22% are at risk of extinction. The family Rhinocerotidae is particularly affected with 3 of the 5 extant species listed as critically endangered. देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे राइनोसेरोटिडे, बेसिकली Rhinoceros फैमिली के बारे में। Rhinoceros फैमिली में बेसिकली 5 स्पीशीज है। कौन-कौन सा है? जिसमें 3 ऑलरेडी क्रिटिकली एंडेंजर्ड पोजीशन में है। आईयूसीएन की कैटेगरी की भी बात कर रहा हूं मैं। आईयूसीएन मतलब international union of conservation of nature का क्लासिफिकेशन में राइनो फैमिली में 3 ऑलरेडी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, जैसे Sumatran, Javan and black rhinoceros. ठीक है, One listed as vulnerable, greater one horned rhinoceros. देखिए ग्रेटर वन हॉर्न Rhinoceros आपको पता ही होगा हमारे काजीरंगा नेशनल पार्क में है और भी पार्क्स में है इंडिया में वैसे। तो वन हॉर्न Rhinoceros का जो कंडीशन है वो थोड़ा ठीक है, फिर भी वल्नरेबल है। पर Sumatran Javan and black rhinoceros जो है ऑलरेडी क्रिटिकली एंडेंजर्ड पोजीशन में है। And only one the southern white rhinoceros, जो सतेन व्हाइट Rhinoceros है उसकी कंडीशन थोड़ा सा खराब है, लिस्टेड एज नियर थ्रेटेंड है, ठीक है। इसका साइंटिफिक नेम है सेराथेरियम सिमम सिमम, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Contrarily, in 2008, IUCN officially declared the northern counterpart of SWR. मतलब देखिए, मैंने आपको Rhinoceros का पांच फैमिली के बारे में बताया, Sumatran, Javan, black rhinoceros, one horned rhinoceros and southern white rhinoceros. ये जो सतेन व्हाइट Rhinoceros है इसका एक काउंटर पार्ट है, वो है Northern White Rhinoceros. एक्चुअली ये दिखने में थोड़ा सा अलग है, पर इसकी जो बायोलॉजी है, अंदर वाली इनर केमिस्ट्री है, वो थोड़ा सा सेम है, ठीक है। तो Northern White Rhinoceros अलग है, सतेन व्हाइट Rhinoceros अलग है, ठीक है। ये जो सतेन व्हाइट व्हाइट Rhinoceros है इसकी जो आईयूसीएन क्लासिफिकेशन नियर थ्रेटन्ड है, पर जो नॉर्थन काउंटर पार्ट है इसका Northern White Rhinoceros, जिसका साइंटिफिक नेम सेरोथेरियम साइमम कोटोनी है, as extinct in the wild है। देखिए आईयूसीएन का एक टॉप मोस्ट कैटेगरी है extinct in the wild. Extinct in the wild का मतलब होता है वाइल्ड में आपको ये जो Northern White Rhinoceros है ये मिलेगा ही नहीं, ओनली आपको मिलेगा कुछ प्रोटेक्टेड एरियाज में जिसको ह्यूमन बींग्स की सहायता से कंसर्व किया जाता है। Poachers have been selling their horns for one lakh ten thousand dollars per kilogram. आप देखिए इसकी जो पॉपुलेशन है वो खत्म होने का सबसे बड़ा कारण क्या है, जो हंटर्स है, जो पोचर्स है, इनको मारते हैं और इनकी जो हॉर्न है ये ब्लैक मार्केट में one lakh ten thousand dollar के रेट पर बिकता है। इसलिए Northern White Rhinoceros की जो आबादी है वो बिल्कुल खत्म हो गया। आप ही के हिसाब से दो ही बचा है, मैंने आपको पहले स्लाइड में जो फोटो दिखाया था, ठीक है, यही दो बचा है, नाजीन एंड फाटू नाम दिया हुआ इसको, right. On March 19, 2018, the death of the last male northern white rhinoceros Sudan brought wide public attention. आज से तीन साल पहले 19 मार्च 2018 को Northern White Rhinoceros फैमिली का आखिरी मेल मेंबर था जिसका नाम रखा था सुडान, उसका डेथ हो गया। तब ये काफी न्यूज में इसलिए आया था क्योंकि ये Northern White Rhinoceros फैमिली का आखिरी मेल मेंबर है। अब अगला जनरेशन कैसे पैदा होगा, अब दो फीमेल मेंबर बचा है। तब सभी ने ये सोचा Northern White Rhinoceros फैमिली ये दो फीमेल Rhinoceros जो बचा है उसे खत्म हो जाएगा। The loss of a keystone species can initiate a so called vortex effect. अब देखिए दोस्तों, मैं आपको समझाता हूं Vortex Effect का मतलब क्या होता है। इस तरह की टर्म्स आपकी यूपीएससी प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। देखिए जब ऐसा कोई member of the animal species मर जाता है ना, जैसे लास्ट मेल था सुडान, वो मरने से क्या होगा, पूरा स्पीशीज ही खत्म हो जाएगा धीरे धीरे। मतलब दो फीमेल बच्चा है उसका भी डेथ होने के बाद ये Northern White Rhinoceros वाला फैमिली खत्म हो जाएगा ना। तो इस तरह एक male member which can directly or indirectly depends on the keystone species which are on the brink of extinction. वैसे भी एक्सटिंक्शन में नियर टू एक्सटिंक्शन है और अभी नया एक ऑफस्प्रिंग पैदा होने का चांस भी खत्म हो रहा है ये मेल मेंबर सूडान के मरने से। तो इस तरह की जो डेथ है इसको बोलते हैं Vortex Effect. देखिए Vortex Effect stands for the accelerated loss of species and entire species societies whose life history directly or indirectly depends on the keystone species which are on the brink of extinction. तो इस तरह कोई एक स्पीशीज का मर जाना जिससे वो पूरा स्पीशीज खत्म हो सकता है, इसको Vortex Effect बोलते हैं, right. The term was coined by Bob Lacy, ये भी ध्यान दीजिएगा, राइट। अब दोस्तों Northern White Rhinoceros के बारे में कुछ basic information. The Northern White Rhinoceros और नॉर्थर्न स्क्वायर लिप Rhinoceros. देखिए ये जो Northern White Rhinoceros को नॉर्थर्न स्क्वायर लिप Rhinoceros भी बोलते हैं क्योंकि इसका लिप आप इधर देख सकते हो स्क्वायर शेप्ड है, right. Is one of the two subspecies of the white rhinoceros. देखिए पहला ही स्लाइड में मैंने आपको Rhinoceros का पांच स्पीशीज के बारे में बताया था जिसमें एक था व्हाइट Rhinoceros. अब ये व्हाइट Rhinoceros का दो सबस्पीशीज है, एक है नॉर्थर्न और एक है सदर्न, जिसमें नॉर्थर्न जो है एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड है, अब वाइल्ड में कुछ बचा ही नहीं, जो दो बचा है वो रिजर्व्ड एरिया में है। अब सदर्न व्हाइट Rhinoceros जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, बचा है थोड़ा बहुत। Formerly found in several countries in East and Central Africa. ठीक है, सेंट्रल अफ्रीका में, ईस्ट अफ्रीका में दिखता है, साउथ ऑफ द सहारा, तो सब सहारन कंट्रीज में है। The subspecies is grazer in grasslands and savanna woodlands. देखिए जो Rhinoceros है वो हर्बीवोर है, वेजिटेरियन है बेसिकली, तो ग्रासलैंड्स में सवन्ना, सवन्ना तो ग्रासलैंड है अफ्रीकन एरिया में, आपने सुना होगा, सवन्ना वुडलैंड्स में ये मिलेगा आपको। Since 19 March 2018 there are only two known rhinos of this subspecies. देखिए Northern White Rhinoceros की बात कर रहा हूं, 19 मार्च 2018 को क्या हुआ था, सूडान मर गया था, जो लास्ट मेल Rhinoceros था Northern White Rhinoceros का। अब देखिए अब दो ही बचा है जिसका नाम है नाजीन एंड फाटू। फोटो मैंने आपको पहले ही दिखाया था, both of which are female, barring the existence of unknown और misclassified male northern white rhinos elsewhere in Africa, this makes the subspecies functionally extinct. अब फंक्शनली एक्सटिंक्ट का मतलब क्या होता है, मतलब अभी अगला जनरेशन पैदा होने का कोई चांस नहीं बचा है। The two female rhinos belong to the Dvůr Králové Zoo in the Czech Republic but live in the Ol Pejeta Conservancy in Kenya and are protected round the clock by armed guards. देखिए ये एक्चुअली बिलोंग करता है चेक रिपब्लिक का ड्वोर कार्लोवे जू में, पर अभी ये जो है ओल पेजेटा कंजर्वेंसी इन केनिया में है एंड स्ट्रिक्टली प्रोटेक्टेड है, क्योंकि सबको पता है अगर ये भी मर जाएगा तो पूरा खत्म हो जाएगा। साइंटिस्ट कुछ प्लान बना रहा है उसका और एक ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस करने के लिए, इसलिए ये जो दो राइनोस अभी बचा है उसको कड़क आर्म गार्ड के साथ प्रोटेक्ट किया जा रहा है। अब दोस्तों कहानी में ट्विस्ट है। मैंने आपको बोला 2018 मार्च को सूडान का डेथ हो गया, जो लास्ट मेल मेंबर था Northern White Rhinoceros फैमिली का। पर दोस्तों देखिए, ये जो Northern White Rhinoceros फैमिली के जितने भी मेल मेंबर्स थे पहले, उनसे साइंटिस्ट ने स्पर्म सेल्स कलेक्ट करके रखा हुआ था। अब देखिए एक बात आप समझिए, जो मेल का स्पर्म सेल्स है, फीमेल का एग सेल्स है, ये सबको निकाल के हम फ्रोजन स्टेट में प्रिजर्व करके रख सकता है, राइट। तो ऐसा ही ये जो Northern White Rhinoceros के फैमिली में मेल मेंबर्स के स्पर्म सेल्स ऑलरेडी साइंटिस्ट ने प्रिजर्व करके रखा हुआ था। अब क्या करना है, ये जो स्पर्म सेल है उनको बस फीमेल के यूट्रस में इंसेमिनेट करना है, तब वो फिर फर्टिलाइज होगा, फिर एम्ब्रियो बन जाएगा, एम्ब्रियो फीटस बन जाएगा, फिर वो बच्चा पैदा करेगा। यही तो होना था ना, पर अभी एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ गया। देखिए, test conducted by Czech specialist revealed that neither of the females are capable of natural reproduction. देखिए दोस्तों, ये जो दो फीमेल बचा हुआ है नाजिन एंड फाटू, ये दोनों नेचुरल रिप्रोडक्शन के लिए कैपेबल नहीं है, ये टेस्ट कंडक्ट करके पता चल गया। मतलब दोनों के यूट्रस में कुछ प्रॉब्लम ऐसा है कि वो बच्चा कैरी नहीं कर सकते हैं। अब क्या करेगा, अब देखिए दोस्तों, साइंटिस्ट ने और कुछ उपाय निकाला। अगस्त 2019 को इन्होंने 10 एक्सेल्स निकाला, 5 नाजिन से, 5 फाटू से, and were harvested to be artificially inseminated. देखिए पांच पांच एक्सेल्स निकाया, निकाला और जो स्पर्म सेल्स फ्रोजन करके ऑलरेडी रखा हुआ ना, इसके साथ मिला के फर्टिलाइज करवाया। इन सितंबर 2019 क्या हुआ, scientist announce that they were fertilized in vitro the eggs with frozen sperm taken from the dead males, two of the resulting embryos were viable. देखिए सितंबर 2019 को साइंटिस्ट ने अनाउंस भी कर लिया, हमने इस तरह 5 नाजिन से 5 फाटू से जो एक्सेल्स निकाला, उसको जो फ्रोजन स्पर्म सेल्स ऑलरेडी जो डेड मेल्स है उनसे जो लिया हुआ फ्रोजन स्पर्म सेल्स है उनके साथ फर्टिलाइज करके 2 एम्ब्रियो बना दिया आर्टिफिशियली। ठीक है, अब देखिए 15 जनवरी 2020 को again it was announced that another embryo was created using the same technique. तो दो, 15 जनवरी 2020 को और एक बार फर्टिलाइज करा के और एक एम्ब्रियो बनाया, अब 3 एम्ब्रियो हो गया। All 3 embryos were are from Fatu and are stored in liquid nitrogen. अब देखिए ये जो एम्ब्रियो है उसको कैसे प्रिजर्व करना है लिक्विड नाइट्रोजन में। अब ये लिक्विड नाइट्रोजन में इस तरह की एम्ब्रियोस सेल्स वगैरह को प्रिजर्व करते हैं, क्योंकि liquid nitrogen minus two hundred degree Celsius तक कोल्ड रहता है, कोल्ड रहता है, ठंडा रहता है, ठीक है, इतनी फ्रोजन टेम्परेचर में रखना पड़ता है इस तरह की सेल्स को। ठीक है, उसके बारे में मैं आगे बताऊंगा कैसे होता है वो। Until they can be placed into a surrogate mother, probably a southern white rhino. अब देखिए एम्ब्रियो तो बना दिया, अब किसकी पेड़ में छोड़ेगा, किसकी यूट्रस में छोड़ेगा एम्ब्रियो को? आप देखिए मैंने आपको बोला था पहले ही Northern White Rhinoceros का, Rhinoceros का एक काउंटर पार्ट है सदर्न व्हाइट Rhinoceros. वैसे सदर्न व्हाइट Rhinoceros थोड़ा सा अलग है Northern White Rhinoceros से, पर इनकी जो इंटरनल स्ट्रक्चर है वो सेम है। तो अभी साइंटिस्ट क्या करेगा, इसको एक सदर्न व्हाइट राइनो के यूट्रस में जमा करेंगे और वो सदर्न व्हाइट Rhinoceros है एक Northern White Rhinoceros वाला बच्चा डिलीवर करेगा। ये साइंटिस्ट का प्लान है, राइट। अब दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे जो एम्ब्रियो साइंटिस्ट ने बनाया है वो अभी तक कोई सदर्न व्हाइट Rhinoceros के यूट्रस पे जमा किया है या नहीं? अभी तक हुआ नहीं है दोस्तों। साइंटिस्ट वेट कर रहा है एक परफेक्ट कंडीशन के लिए एंड एक perfect southern white rhinoceros female को भी तो सेलेक्ट करना है, इसके लिए अभी वेट कर रहा है। वैसे एक राइनो का गेस्टेशन पीरियड होता है 16 टू 18 मंथ्स, 16 से 18 महीने में ये बच्चा पैदा करते हैं। अब देखिए दोस्तों, मैंने एम्ब्रियोज बोला आपको, एम्ब्रियोज का हिंदी वर्ड अभी तक नहीं बताया, सॉरी फॉर that, जो फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, भ्रूण बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। भ्रूण जो male sperm cells and female egg cells को फर्टिलाइज करके जो बनता है उसको भ्रूण बोलते हैं, इंग्लिश में एम्ब्रियो। अब दोस्तों क्रायो प्रिजर्वेशन के बारे में देखते हैं, बेसिक्स। मैंने आपको बोला है जो एम्ब्रियोज है या तो एक कोई सेल्स है उसको प्रिजर्व कैसे करते हैं, प्रिजर्व करने वाला प्रोसेस को क्रायो प्रिजर्वेशन बोलते हैं। एक क्रायो प्रिजर्वेशन का बेसिक इंफॉर्मेशन मैं आपको समझाता हूं। The cooling and subsequent storage of frozen cells is a vital step in providing a continuous source of tissue and genetically stable living cells. अब देखिए क्रायो प्रिजर्वेशन मतलब वो होता है सेल्स को एक फ्रोजन टेम्परेचर में रख देते हैं, कम से कम माइनस टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक इतनी फ्रोजन टेम्परेचर में रख के इसको प्रिजर्व करते हैं। वैसे ये जो क्रायो प्रिजर्वेशन वाला टेक्निक है मेडिकल फील्ड में कई सारे प्रोसेस में यूज होता है, जैसे बोन मैरो ट्रांसप्लांट आपने सुना होगा, जो दूसरे एक आदमी दूसरे आदमी को बोन मैरो डोनेट कर सकता है, बोन मैरो ट्रांसप्लांट होता है। आईवीएफ होता है, आईवीएफ मतलब क्या है, in vitro fertilization. In vitro fertilization ये तो आपने सुना ही होगा, मैं आपको बेसिक समझा देता हूं। देखिए दोस्तों, कुछ कपल्स में नेचुरली प्रेगनेंसी होता नहीं है, मतलब लेडीज को प्रेगनेंसी होता नहीं है कुछ कपल्स में। इनमें क्या होता है, मेल का स्पर्म सेल्स निकाल देते हैं और फीमेल का एग सेल्स निकाल लेते हैं। ये निकालने के बाद बाहर उसको आर्टिफिशियली फर्टिलाइज करते हैं, मतलब मिलाते हैं। मिलाने के बाद क्या होगा, फेवरेबल कंडीशन में मिलाएगा तो एम्ब्रियो बन जाएगा, बेसिकली भ्रूण बन जाएगा, sperm cell and egg cell मिलके। अब ये एम्ब्रियो को प्रिजर्व करके रखते हैं। इसके बाद टाइम देके फीमेल का यूट्रस में उस एम्ब्रियो को जमा करते हैं, फिर वो प्रेग्नेंट हो जाते हैं। इंडिया में कई सारे केसेस, केवल इंडिया में नहीं पूरे दुनिया में कई सारे केसेस है जो सक्सेसफुली आईवीएफ करवा के बच्चा पैदा किया है, राइट। एंड ऑर्गन डोनेशन में भी ये क्रायो प्रिजर्वेशन वाला टेक्निक यूज करता है, राइट। अब ये क्रायो प्रिजर्वेशन काम कैसे करते हैं, देखिए इतना डीप जाने की जरूरत नहीं है, फिर भी आपको मैं बेसिक्स बता देता हूँ। देखो, देखो क्रायो प्रिजर्वेशन में by inhibiting all biochemical activity, देखिए इतना फ्रीज कर देते हैं कि एक सेल के अंदर जितने बायोकेमिकल एक्टिविटी हो रहा हो, जितना एंजाइम रिएक्शंस हो रहा हो, वो सबको बंद कर देते हैं। अगर इस तरह बायोकेमिकल एक्टिविटी होता रहेगा ना, फिर वो सेल जल्दी डिटीरियोरेट हो जाएगा, मतलब खराब हो जाएगा। तो उसके लिए छोड़ते नहीं है, पूरा फ्रीज करके सारे रिएक्शंस को, बायोकेमिकल रिएक्शंस को स्टॉप कर देते हैं, इसी तरह प्रिजर्व करते हैं। Various cell types can therefore be effectively preserved, although cell damage during the freezing process. आप देखिए दोस्तों, इतना डीप जाने की जरूरत नहीं, मैंने बोला, फिर भी मैं आपको और एक चीज समझाना चाहता हूँ। देखिए जो क्रायो प्रिजर्वेशन इतना सेफ नहीं है, इसमें सेल डैमेज भी हो सकता है, ज्यादा फ्रीज होने से या पिघलने से ऐसा प्रॉब्लम्स हो सकता है। तो उसको काउंटर करने के लिए क्रायो प्रोटेक्टिव एजेंट्स यूज होता है, जैसे ग्लिसरॉल एंड डाईमिथाइल सल्फॉक्साइड। मैंने आपको ये स्टेटमेंट इसलिए बोला, ये ग्लिसरॉल और डाईमिथाइल सल्फॉक्साइड इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जा सकता है ये कहाँ यूज होता है। तो आप बोल सकते हो ग्लिसरॉल और डाईमिथाइल सल्फॉक्साइड क्रायो प्रिजर्वेशन के लिए यूज होता है, राइट। ध्यान दीजिएगा, ये जो क्रायो प्रिजर्वेशन के टाइम पे सेल डैमेज होता है उसको रोकने के लिए, इतना ही जानिए, ज्यादा डीप जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आई होप आपको क्रायो प्रिजर्वेशन क्या है, ये कैसे करते हैं, समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों फाइनली लिक्विड नाइट्रोजन के बारे में भी दो शब्द बता के इस वीडियो को हम खत्म कर देते हैं। देखिए दोस्तों, लिक्विड नाइट्रोजन है क्या? It is basically nitrogen in a liquid state at low temperature. Nitrogen liquid state में लिक्विड नाइट्रोजन बोलते हैं, वो भी लो टेम्परेचर में। लो टेम्परेचर मतलब minus one ninety five point seven nine degree Celsius, करीब 200 से करीब माइनस टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस आप बोल सकते हो। वैसे प्रिसाइसली one ninety five point seven nine degree Celsius है। देखिए इस फोटो में आप देख ही सकते हो, लिक्विड नाइट्रोजन को अगर आप बाहर रखा तो इसी तरह बहुत जल्दी वो गैस बन जाता है, क्योंकि इतना ज्यादा टेम्परेचर डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। तो इसको रेफ्रिजरेंट एप्लीकेशंस में काम करते हैं, कुछ भी चीजों को कूल करना है, इतने लो टेम्परेचर में रखना है तो वहां लिक्विड नाइट्रोजन यूज होता है, right. Its ability to maintain temperatures far below the freezing point of water makes it extremely useful in a wide range of applications, primarily as an open cycle refrigerant. तो आप ध्यान दीजिएगा, liquid nitrogen is used as open cycle refrigerant cooling activities में, to store cells at low temperature for laboratory work. तो ये है दोस्तों लिक्विड नाइट्रोजन के बारे में। तो दोस्तों फाइनली ये वीडियो को मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। आई होप आप लोगों को कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। देखिए दोस्तों, जितना मैंने टर्म समझाया आपको, ये सब इंपॉर्टेंट है आपके यूपीएससी प्रीलिम्स की पर्सपेक्टिव में। इस तरह की कहीं भी दुनिया में कहीं भी अगर साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड या इकोलॉजी से रिलेटेड कुछ भी हो रहा हो, उस टाइप का क्वेश्चन हमारे प्रीलिम्स में पूछा जाता है। इसलिए इस तरह के टॉपिक्स मैं आपके लिए लेके आता हूँ ताकि आप याद रख पाए कुछ ना कुछ इंसिडेंट्स, कुछ ना कुछ टर्म्स, मेडिकल टर्म्स वगैरह, राइट। सो लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हो, लाइक एंड कमेंट के बिना मत जाइएगा दोस्तों। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.